वेलकम टू माइ यूटूब स्टडी चैनल डियर स्टुडेंट आप सब अच्छे से होगी आपकी फैमिली बहुत अच्छे से होगी मानते हैं कि लोगडाउन हम सब के लिए प्रॉब्लम क्रियेट कर रहा है लेकिन स्टडी की तरफ से कोई प्रॉब्लम ना हो तो हम कंटिनेसली आप लोगों को ओनलाइन लेक्चर प्रॉइड कर रही है तो डियर स्टुडेंट आप अपनी तरफ से भी अपनी पूरी महनत कीजिए हम लोगों के पास टाइम कम है फेस टू फेस बेट करके हम लेक्चर अटेंड नहीं कर पाएंगे काफी टाइम लग जाएगा लेकिन तब तक हम बैठ नहीं सकते तो ये स्टुडेंट हम लास्ट जो लेक्चर में हमने किया था सीरीज पहलल कम्बिनेशन उन पे बेजड में आप लोगों को नियुमेरिकल्स करवाय थे तो आज हम जो है हमारे चैप्टर के अंदर हम स्टडी करते हैं हिटिंग इफेक्ट ओफ इलेक्रिक करण्ट हिटिंग इफेक्ट ओफ इलेक्रिक करण्ट इसको जूल हिटिंग इफेक्ट ओफ इलेक्रिक करण्ट के नाम से भी जाना जाता है अब क्योस्टिन ये एराइज होता है कि करण्ट हिटिंग इफेक्ट क्यों परड्डिूस करता है हिटिंग इफेक्ट ओफ इलेक्रिक करण्ट से हमारा मतलब है जब भी हम किसी conductor को या कोई resistance को अगर हम current provide करते हैं तो उसमें heat generate होती है ठीक है इसी phenomenon को हम hitting effect of electric current भी कहते हैं जैसे आप लोगों ने देखा होगा electric iron जिसमें हम iron करते हैं तो वो गरम होती है, heat up होती है इसी तरीके से आपने electric road देखी होगी, electric toaster देखा होगा तो वो heating effect produce करता है तो वो heating effect क्यों produce करता है उसके पीछे की जो है आज जो basic principle है वो study करने की कोशिस करेंगे हम let's suppose हमारे पास में एक ये conductor है ठीक है, इसका resistance है काफी इसका resistance हाई है और मैंने इसको एक बैटरी से connect किया हुआ है एक बैटरी से मैंने इसको connect कर दिया बैटरी इसमें क्या करेगी potential difference create करेगी इस point और इस point के बीच में बैटरी कभी भी आप ध्यान रखना ना तो चार्ज देती है और ना ये कह सकते कि current देती है, एक situation create कर देती है कि current flow हो दो point के बीच में, दो terminal के बीच में potential difference create करती है जिसकी वज़े से electric current flow होता है तो ये battery का काम है चलो हम अपने point पही चलते हैं तो ये conductor है जिसका एक resistance हमने consider कि हाई resistance है और इसको मैंने battery से attach किया है अब इसमें heat क्यों produce होती है इस चीज़ को समझने की कोशिस करते है तो देखिए heat जो produce होती है इसको थोड़ा सा microscopic level पर जाके देखते हैं ये जो conductor आप लोगों को suppose करो कि ये copper से बना हुआ है तो मैंने आपको बताया हुआ है कि copper जो है आपने ions कैसे बनाता है Cu2 positive auto electron तो ये जो Cu2 positive है इसको हमने कहा था करनेल ठीक है ये positive charge है heavy portion है और ये जो दो electron है split up होगे जो motion करेंगे ठीक है अब इसमें होता क्या है कि ऐसे ऐसे बहुत सारे kernels जो है जगे जगे पर बैठे होंगे ऐसे conductor के अंदर बहुत सारे बैठे होंगे अलग जगे पर ठीक है तो ये इस तरह की situation है और suppose करो ये वो conductor है जिसकी हम बात कर रहे है ठीक है यहां से जो current flow करेगा तो हो सकता है कि electron मान लो कि इस direction में travel कर रहे हैं तो electron जब जाएंगे electron को कौन pressurize कर रहा है कि वो flow हो वो है battery हमारी तो ये battery क्या करेगी इसको energy देती है in electrons को मू करने के लिए और ये electron तेजी से जाते हैं और ये positive charge करनेल जो है इनसे collision करेंगे electrons collision करेंगे इनकी energy loss होगी hitting के दोरान ठीक है यानि इनसे hit करेंगे hit करते ही जो है या इनसे strike करते ही अपने energy जो है इन positive charge करनेल को supply कर देंगे ये electron फिर ये next चलेगा फिर collision करेगा यहां जैसे velocity बढ़ेगी और कुछ दूर जाने के बाद यह हो सकता है instantly उसी time पे ही किसी दूसरे positive charge करनेल के साथ में टकरा जाएगा तो यहां फिर energy loss होगी फिर इसको energy continuously क्योंकि battery continuously energy supply करते रहती है तो यह यहां से फिर collision करता हुआ इदर उदर जिग-जग motion में जो है motion करता हुआ जाएगा और अपनी energy distribute करता हुआ जाएगा देता हुआ जाएगा अब होता क्या है कि अकेला electron नहीं आये इसके पीछे 0 electron है number of electrons है वो सारे आएगे और वो भी अपने energy इस atom को continuously देते चले जाएगे तो overall होता क्या है कि यह जो हमारा positive charge करने ले इसके energy धीरे-धीरे-धीरे increase होती चली जाती है अब यह energy जब increase होगी तो इसके अंदर क्या आ जाती है randomness आ जाती है ठीक है अकेला positive का charge करने लें यह सारे के सारे जितने positive charge करने लें इनके पास इसी तरीके से energy आई है और यह energy हमें heat की form में नजर आती है तो यह heat जो है किस तरीके से generate हुई है वह मैंने आप लोगों बताया है तो अब जो है heat का हम general formula study करते हैं कैसे जो heat produced heat produced मतलब कितना current जो है हमने flow करवाया है उसके square के directly proportional directly proportional से मतलब यह proportionality का sign है मतलब current अगर increase हो रहा है तो heat increase होगी और directly proportional है resistance के इस conductor का resistance कितना है जितना resistance है जितना ज्यादा resistance होगा ठीक है और directly proportional है time ठीक है यह तो होगया हमारा current और resistance को हमने लिया है R और T है हमारा time ठीक है time को हम यहां second में लेंगे ध्यान रहे अब जो इस तरीके से आपने यहां तीन quantity आप लोगों को नजर आ रही है current, resistance और time इन तीनों के directly proportional है जितने ज्यादा time तक हम current flow करवाएंगे उतनी ज्यादा heat parties होगी so overall हम इसको क्या लिख सकते हैं overall h is directly proportional to i square r t यह directly proportional to sign को हटाने के लिए यहां पर constant k ले लेते हैं i square r t यह क्या है हमारा proportionality constant लेकिन इसकी value हमारी k is equals to 1 होती है तो हम इसका formula generally क्या लिख सकते हैं i square r t यह formula बन जाएगा ठीक है यह heat produce का formula हुआ heat जो है हम किसमें measure करते हैं heat हम किसमें measure करते हैं measured in calories ठीक है 1 calories equals to कितना होता है 4.18 Joule के बराबर होता है कई बार हम इसको 4.2 Joule भी ले ले लेते हैं ठीक है 4.2 Joule भी ले ले लेते हैं तो यह हमारा heat का general formula हो इसके अलावा भी और formula होते हैं इसके अलावा formula कैसे बनेंगे वो भी समझा देता हूँ अभी आपने क्या सिखा है कि आपने का कि I square R T यह हमारा H होता है हीट को हम energy से भी represent कर सकते हैं energy और work done इन तीनों की unit जो है Joule होती है ठीक है आप देखिए हमें पता है कि V equals to IR होता है और I equals to क्या कहोगे आप I equals to V by R तो इस formula में रख दीजिए H equals to V square by R square हो जाएगा क्योंकि square है वहां पर I और I की value V square by R square हो जाएगी ठीक I square करने पर एंटू R T एक R से 1 R cancels तो हमारा formula बन जाएगा V square by R T एक formula यह बन गया एक formula यह था एक यह बन गया इसी तरीके से और formula बनाने आर की जगें पर रख दो formula आर की जगें से यह formula है R का क्या बनेगा V by I बन जाएगा ठीक है इस जगें पर रख दो तो H equals to I square R की जगें पर लिखेंगे V by I into T I से I cancels V I T एक formula यह बन गया ठीक है तो यह हमारे heat के general formula हो गए तो हमारा overall formula जो है अब हम ऐसे भी लिख सकते हैं H is equals to I square R T is equals to V square by R T is equals to V I T ठीक है यह हमारा formula हो जाएगा इसके अलावा हम इसको power into time भी लिख सकते हैं ठीक है यहां पर power ठीक है electric power इसके बारे में भी हम study करेंगे तो यह heat के formula हो गए हमारे I hope आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा और dear student अगर आप first time मेरे YouTube channel पे आए हो तो जुरूर से जुरूर सब्सक्राइब कर लीजिए मैं यहां पर 9th 10th plus 1 और 2 की physics का detailed labels आप लोगों को करवा रहा हूँ और अपने friends circle में भी जुरूर से जुरूर इंफॉर्म करो और वो चैनल को सब्सक्राइब करवाईए ठीक है चलो next चलते हैं electric power electric power पी से represent करते हैं electric power का मतलब होता है actual में देखिए power को हम generally define करते है rate of doing work rate of doing work यहां electric power है electric power का मतलब यहां पे भी rate of doing work है rate of doing work इसको हम बोल सकते हैं लेकिन यहां work कोन सा है यहां पे electrical work है तो हम इसको यह भी कह सकते हैं amount of electrical energy consumed in a circuit in given time ठीक है it is defined as the amount of amount of electrical energy consumed by circuit consumed by circuit consumed by circuit in given time ठीक है given time के अंदर power is equal to हम लिख सकते हैं electrical energy divided by time taken ठीक है अब power जो है किसमे मेजर करते हैं measure in watt volt नहीं है या watt ठीक है तो actual में 1 watt is equal to होता है 1 joule per 1 second तो 1 watt हम किसी भी electric appliance की power कब कहेंगे जब वो 1 joule of work done करता हो per second में ठीक है या फिर यह कह सकते है 1 joule of energy consume per second तो हम उसको क्या कह सकते हैं कि उसकी power जो होगी वो 1 watt होगी ठीक है 1 watt W equals to joule per second भी लिख सकते हैं ठीक है जूल पर कुलाम क्या था यह था पोटेंशिल जूल पर second क्या है वाट ठीक है अब electric power की और भी unit होती है किलो वाट किलो वाट का मतलब 1000 watt ठीक है मेगावाट मेगावाट का मतलब होता है 10 की power 6 watt 1 गीगावाट गीगावाट मिन्स 10 की power 9 watt ठीक है यह चीज भी ध्यान रखना 1 horse power होती है 1 horse power 1 hp कह सकते हैं 1 hp कितना होता है 746 watt की बाराबर होता है किसी भी मोटर की यह मैं electrical energy में भी थोड़ा आपको लोगों को इसलिए बता रहा हूँ कि आपको पता हो रहे याद रहे electrical energy में hp की unit यूज नहीं होनी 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 है लेकिन मैं फिर भी आपको बता रहा हूँ ठीक है यह थोड़ा हटके बता रहा हूँ यह सब चीज तो 1 hp से मतलब है अगर किसी भी device की किसी appliance की 1 hp power है इसका मतलब वह 746 joule work done कर रहा है अब इलेक्ट्रिक पावर का जो जनरल फॉर्मूला आपने कहा energy divided by T energy किसके equal है h by T और या फिर हम कह सकते है heat जो भी है ठीक है work done पर unit time कह सकते है energy heat का हमने फॉर्मूला क्या पढ़ा था i square r t is equals to v square by r t or v i t तो हम अगर इसको T से डिवाइड करेंगे इन फॉर्मूले को तो पावर के जो जनरल फॉर्मूले बनेंगे i square r v square by r is equals to b i ठीक है यह फॉर्मूले बन जाएंगे यह पावर के जनरल फॉर्मूले बन जाएंगे एक चीज और यहां पे हम बता देते हैं kWh, commercial unit जो हैं, हम यूज करते होते हैं electrical energy के लिए commercial unit कि commercial unit से क्या मतलब है commercial unit of electrical energy इसको हम B.O.T. के नाम से भी जानते हैं board of trade unit ठीक है, Board of Trade Unit इसको हम Board of Trade Unit भी बोलते हैं Commercial Unit of Electrical Energy बोलते हैं या फिर One Unit के नाम से भी जानते हैं One Unit जो घर में हम जैसे मेटर रीडिंग देखते होते हैं तो उनकी यूनिट जनरली हम वर्ड यूज करते हैं One Unit One Unit से हमारा मतलब है One Kilowatt Hour One Kilowatt Hour से हमारा मतलब है One Kilowatt means One Thousand Watt Hour आर्स को भी हम Second में Convert करते हैं One hour is equal to 60 minute और हर एक मिनिट के अंदर 60 seconds So, 300 seconds हो जाएंगे So, One Kilowatt Hour is equal to Three Six Zero Zero into One Thousand Or you can say that Three Point Six into Ten raise to the power Six Joule energy के बराबर होती है ठीक है तो जो Commercial Unit है या BOT है या One Unit जिसको हम बोलते हैं वो Three Point Six into Ten raise to the power Six Joule के इक्वल होती है ठीक है अब देखिए Application of Hitting Effect पे हम बात करते हैं अप्लिकेशन और फीटिंग इफेक्ट से हमारा मतलब जैसे एक बल्ब है हमारे पास में ठीक है एक बल्ब है इस बल्ब के अंदर हम एलेक्रिक करंट देते हैं और यह ग्लो करता है अब ग्लो करता है तो इसमें एक्चुल में क्या चीज हो रही है यहाँ पे एक फिलामेंट लगा होता है यह फिलामेंट बहुत इंपोर्टन है यह फिलामेंट बना होता है टंग्स्टन से किसे बना होता है टंग्स्टन से ठीक है, और melting point high है, इसके अलावा यह oxidize नहीं होता, high temperature पे, do not oxidize on high temperature, जब temperature बहुत ज्यादा high हो जाता है, उस पे भी यह oxidize नहीं होता, oxidize अगर होगा, तो जल्दी तूड़ जाएगा, ठीक है, और एक और point है, it gives white flame, ठीक है, on hitting, hitting होने पे ही हमें white flame के साथ में, एक किसम से कह सकते हैं, कि जलता है, flame नहीं कह सकते हैं, इसको actual में, मतलब white light जो हमें देता है, किसम से कह सकते हैं, तो सबसे important तो यह दो point है, high melting point होता है, boiling point इसका high है, और oxidize नहीं होता high temperature पे, इसलिए हम tungsten को use करते होते हैं, इसकी बिल्कुल थिन सी wire हम use करते हैं, इतनी थिन सी wire भी जो है, high temperature होने के बाद भी, यह melt नहीं होती, तो यह इसकी वज़े है, जिसकी वज़े से हम इसको electric bulb बन safety device, safety device है, हमारा मतलब घर में जितने भी electrical appliances है, उसमें जो current जाता है, वो पहले इस electric fuse से होता हुआ जाता है, अगर by the way बहुत ज़्यादा high potential आ जाता है, electric current जाता है, तो generally होता है कि यह fuse है, यह हमें safety provide करता है हमारे appliances को, किस तरीके से करता है, जो electric fuse है, it is generally made up of an alloy, यह alloy से बन teen और lead से बना होता है, teen और lead से, teen 60% होता है, उसमें lead जो है, I think 40% होता है, तो यह इसमें combination होता है, alloy का, यह teen और lead का जो combination हमने use किया है, इसको क्यों use करते हैं, इसका low melting point है, low melting point, और दूसरा high resistivity, high resistivity, high resistivity है, low melting point है, जैसे high current आएगा, तो high heat परड्यूस करेगा, resistivity high है, तो heat भी ज्यादा परड्यूस करेगा, और जल्दी ही melt हो जाएगा, डिस्कनेक्ट हो जाएगा, तो हमारे जो devices है, उनके लिए, एक किसम से यह कह सकते हैं, safety provide करता है, तो वो हमारे electrical appliances जलने से बच ज हमारा यहाँ chapter जो है, मेरी तरफ से complete हो जाता है, अब आप लोगों की practice बाकी है, काफी सारे questions जो है, आप इन पर करके देखिए, और जरूर से जरूर question पूछिए, अगर my dear student मुझसे यह PDF चाहते हो, जो चीज मैं यहाँ लिख रहा हूँ, अगर इनकी PDF आप लोगों को चाह कर सकता हूँ, thank you and have a nice day.